जब हम इकोसिस्टम के पासवर्ड को भूल जाते हैं, पासवर्ड के थ्रू इकोसिस्टम को लॉगिन नहीं कर पाते हैं, तब हमें पासवर्ड को Reset करने की आवश्यकता पड़ती है। और अगर हम ब्राउज़र के थ्रू जैसे कि गूगल क्रोम या फिर किसी और ब्राउज़र के थ्रू पासवर्ड को Reset करना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस आप सभी को अच्छे से पता होगा। क्या करना होता है कि ब्राउज़र पर हमें इकोसिस्टम का लॉगिन पेज ओपन करना होता है। लॉगिन पेज पर ही फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन होता है, जिस पर सिंपली हमें क्लिक करना होता है। क्लिक करते ही यहाँ पर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी यानी कि अल्टरनेट ईमेल आईडी इंटर करने का ऑप्शन आ जाता है, जहां पर सिंपली हमें रजिस्टर्ड ईमेल आईडी इंटर कर देना। इंटर करने के बाद सबमिट पर क्लिक करना होता है। क्लिक करते ही जो पासवर्ड को Reset करने का लिंक होता है वो हमारे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर प्राप्त हो जाता है, सेंड कर दिया जाता है। तो हमें यहाँ पर ये मैसेज भी आ चुका है कि आपका पासवर्ड को Reset करने का लिंक भेज दिया गया है, अपना इनबॉक्स चेक करें। तो यहाँ पर हमें अपना इनबॉक्स चेक करना होता है। मैं इनबॉक्स चेक कर लेता हूँ कहाँ पर आया है। इनबॉक्स में आ चुका होगा, ये आ चुका है। और यहाँ पर जब हम इसको ओपन करेंगे तो ये देखिए Reset पासवर्ड का ऑप्शन है। सिंपली हमें यहाँ पर क्लिक करना होता है। क्लिक करते ही एक नया पेज हमारे सामने ओपन होगा, जहाँ पर हम पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं, न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। न्यू पासवर्ड क्रिएट करना आप सभी जानते होंगे। यहाँ पर सिंपली अपना न्यू पासवर्ड क्रिएट कीजिए, जो भी आपको रखना है एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, वो आप न्यू पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। और न्यू पासवर्ड इंटर कीजिए, उसके बाद कंफर्म कीजिए, उसी सेम पासवर्ड को कंफर्म कीजिए। कंफर्म करने के बाद चेंज पासवर्ड पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा, आपका न्यू पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। ये रहा प्रोसेस ब्राउजर के थ्रू। लेकिन सेम चीज़ है, यानी कि अगर आप पासवर्ड को Reset करना चाहते हैं तो सेम चीज़ें आप OES मोबाइल ऐप के थ्रू भी कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस हुआ है, उसके बारे में आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ। और OES मोबाइल ऐप के थ्रू आप बहुत ही आसानी से अपना पासवर्ड Reset कर सकते हैं। फ्रेंड, कैसे करना है, चलिए मैं OES का मोबाइल ऐप ओपन कर लेता हूँ। OES का मोबाइल ऐप मैंने लॉगिन किया है, मतलब ओपन किया, तो यहाँ पर सबसे पहले लॉगिन पेज मेरे सामने आएगा। एंड OES मोबाइल ऐप का लॉगिन पेज ओपन होते ही यहाँ भी हमें फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर सिंपली हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही अल्टरनेट ईमेल आईडी मांगेगा, तो हमें यहाँ पर अपना अल्टरनेट ईमेल आईडी इंटर कर देना है। मैंने कॉपी कर लिया है, तो मैं यहाँ पर सिंपली अपना अल्टरनेट ईमेल आईडी पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद सिंपली हमें सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही हमारे रजिस्टर्ड अल्टरनेट ईमेल आईडी पर सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करना है। मेरे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर ओटीपी आ चुका है, मैं ओटीपी कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। और ओटीपी पेस्ट करने के बाद सिंपली हमें वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना। क्लिक करते ही हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर हमें पासवर्ड को क्रिएट करना है, यानी कि न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है पासवर्ड एंड नीचे लिखा हुआ है कंफर्म पासवर्ड। तो पासवर्ड में हमें वो पासवर्ड इंटर करना है जो हम न्यू पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हैं। न्यू पासवर्ड इंटर करने के बाद कंफर्म पासवर्ड वाले बॉक्स में सेम पासवर्ड आप इंटर कर दीजिए। इंटर करने के बाद सिंपली आप सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट पर क्लिक करते ही आपका पासवर्ड यानी कि न्यू पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब आपने जो न्यू पासवर्ड क्रिएट किया है उस न्यू पासवर्ड के थ्रू अपना इकोसिस्टम लॉगिन कर सकते हैं। अब आपको लॉगिन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। पासवर्ड चेंज करने को लेकर एंड पासवर्ड Reset करने को लेकर कुछ लोग कंफ्यूज हैं कि ये पासवर्ड चेंज करना क्या होता है एंड पासवर्ड Reset करना क्या होता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि पासवर्ड को Reset करने की ज़रूरत तब पड़ती है जब हम इकोसिस्टम के पासवर्ड को भूल जाते हैं, मतलब पासवर्ड के थ्रू हम इकोसिस्टम को लॉगिन ही नहीं कर पाते हैं। उस समय हम इकोसिस्टम के पासवर्ड को Reset करते हैं और इस प्रकार से हम बहुत ही आसानी से Reset कर सकते हैं। एंड पासवर्ड को चेंज करने की अगर हम बात करें तो पासवर्ड को चेंज करने की ज़रूरत तब पड़ती है जब हम पासवर्ड के थ्रू ऑलरेडी इकोसिस्टम को लॉगिन कर पा रहे हों। जब हम इकोसिस्टम को पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर पाते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमारा पासवर्ड पुराना हो चुका है या फिर ये पासवर्ड किसी को पता चल चुका है, तो ये पासवर्ड हमें चेंज कर लेना चाहिए, बदल लेना चाहिए। तो अगर आपको ऐसा करना है और अगर आप इकोसिस्टम को पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर पाते हैं तो अपना इकोसिस्टम लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद अगर आप ब्राउज़र के थ्रू लॉगिन कर रहे हैं तो ब्राउज़र के थ्रू आपको प्रोफाइल में जाना है, यानी कि माई प्रोफाइल में जाना है। वहाँ पर आपको चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। चेंज पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होगा। वहाँ पर करंट पासवर्ड आपसे पूछेगा, जिस पासवर्ड के थ्रू आपने लॉगिन किया होगा वो करंट पासवर्ड एंटर कीजिए। उसके बाद new password and confirm password, ये तीनों एंटर करने के बाद चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर दीजिए, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। अगर आपको OES मोबाइल ऐप के थ्रू करना है तो आप OES मोबाइल ऐप को लॉगिन करिएगा और लॉगिन करने के बाद होम पेज पर ही सबसे ऊपर राइट साइड में प्रोफाइल का आइकन दिखेगा। सिंपली आपको वहां पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। वहां पर एक ऑप्शन रहेगा ऐप सेटिंग का। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन रहेगा, उसमें से एक ऑप्शन रहेगा चेंज पासवर्ड का। जब आप चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। वहां पर आपको करंट पासवर्ड इंटर करना है जिसके थ्रू आपने लॉगिन किया है। उसके बाद new password and confirm password enter करके चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर दीजिए, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा और जो पासवर्ड आपका चेंज होगा उसके थ्रू अगेन आप अपने इकोसिस्टम को लॉगिन कर सकते हैं। इस प्रकार से आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं और इस प्रकार से आप पासवर्ड को Reset कर सकते हैं। उम्मीद है ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे और इन दोनों प्रोसेस को आप ब्राउजर के थ्रू भी कर सकते हैं एंड OES मोबाइल ऐप के थ्रू भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको किसी और फीचर के बारे में जानकारी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वो फीचर इंपॉर्टेंट होगा तो डेफिनेटली उसके बारे में भी हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।